लॉकडाउन के बीच दिल्ली के इंडिया गेट पर आज दो लगशरी बसों में कई विदेशियों को जाते देखा गया बसों में सोशल डिस्टिंसिंग के कायम नियम और कानू नदारत थे इसे में बड़ा सवाल ये है कि इनको किसकी इजाज़त मिली थी बस से इधर उधर जाने की वहीं इंडिया गेट पर मौझूद ट्राफिक पुलिस के सिपायों ने रोका और फिर जानी दिया सवाल पूछने पर ट्राफिक पुलिस वालों ने कहा कि इनके पास पर्मिशन है हाला कि उन्होंने ये नहीं बताया कि वे कहां जा रहे हैं पूरे मामले का जाइजा लिया है संबादाता बिलाल सब्जवारी ने अब पूरे मामले का थे का तुर्माल पूर्माल पूरे मामले का जाता है प्रवाइश्ट कर दो निए निए इतने सारे लोग जो इनको इनको केशने परमीशन दी हैं तो इनको किसे परमीशन दी फॉरेंड मैंश्ट्री ने दी सबस्वाल होता सर कि इतने सारे लोग ऐसे ने हैं जाके बात कीजिए हम वह देशकते हैं कोई जवाब नहीं देशकते हैं सर तो यह थे यहां के लोग जिनका यह कहना था कि इस संब्द में हम कोई जवाब नहीं दे सकते यह दो टूरिस बसे थी इसमें लोग फॉरण के लोग थे इन लोगों का यह कहना है कि पर्मीशन थी लेकिन इस सच्छिशन के अंदर इनको पर्मीशन कैसे दी किस ने दी यह अपना आप में सवाल खाड़ा करता है लेकिन यहां के पुलिस वालों को यह कहना है ट्राफिक पुलिस वालों को कहना है कि इस संब्द में आप हमारे अधिकारियों से बात कीजे कैमरमन वीवे के साथ बिलाल सब्जवारी सुराज एक्सप्रेस दिली तो आप रिपोर्ट देख रहे थे हमारे संब्द आता बिलाल सब्जवारी की जो हमारे साथ अब लाइव चुड़ गया इस खबर पर बिलाल दो बसे भरकर विदेशी नागरिक जो है वो आज दिली गेट से इंडिया गेट से पास हुए है और इनको लेके कोई इन्फरमे तब हमें किसी तरह को कोई रिपलाई नहीं मिल पाया इनके साथ जो टूरिस गाइड था उससे हमने जानने की कोशिश की उसने कोई रिपलाई नहीं दिया वो जो टूरिस जो खुद इनके साथ मौजूद थे उनसे हमने बात करने की कोशिश की उन्होंने कोई सैटिसफेक हमें देखने को मिल रही थे और एक बस में मिनीमम सौक के करीब लोग थे और दोनों बसों को मिला ले जाए तो तकरीबन 200 ये फॉर्णर थे और जब आज सोशल डिस्टेंसिंग की हो रही है जहां बसे अलाउड नहीं है एक दूसरे के करीब बैटना अलाउड नहीं है एक दूसरे से बात करना अलाउड नहीं है एक मीटर का डिस्टेंस पर हमें प्रिकॉशन्स रखनी है ऐसे में सौसों लोगों को बसों के अंदर भरके देरदून से दिल्ली भेज़ देना ये किसने इनको इजाज़त दी और ये कैसे इनको मिल पाई इसी सभी सवालों को जानने के हम कोशिच कर रहे थे लेकिन पुलिस वाले ये तो कह रहे थे कि उनको इजाज़त है इनको परमीशन है अगर इनके पास परमीशन थी तो फिर पुलिस वाले छुपा क्यों रहे थे और अगर ये टूरिस खुद कह रहे हैं कि हमारे पास पर्मीशन थी तो वे बात करने से क्यों कत्रा रहे थे सवाल ये अपना आप में खड़ा होता है और ये कह रहे थे कि हमें एरपोर्ट जाना है इस फिलाल तो सारी फ्लाइटे बंद हैं एरपोर्ट सील हैं तो ये कहा जा रहे थे कौन थे इसकी अपने आप में ये अपना आप में सवाल खड़ा करता है इंडिया गेट पर हम लोग गोजर रहे थे हमने देखा इदो फॉरन बसेज हमें लोग ट्रावल कर रहे हैं तो हम लोग चौक गए हमने समझने के कोशिच करी हमने अपनी गाड़ी रखवा ली हमने शौर्ट बनाने शुरू कर दी है हम लोग इन से बात करने शुरू कर दी तो आखिर ये इतने बड़ी संख्या में जो विदेशी नागरिक है वो कहां से आए ना कोई सेफटी यहां पर नज़र आ रही है और जो पूरा जो ये लोग डाउन की जो धजिया है खुले तोर पे उड़ती हुई नज़र आ रही है दिल्ली की सड़कों पर जी हाँ बिल्कुल इसे बिल्कुल लॉग डाउन की धजिया उड़ना कह सकते हैं आप सबसे बड़ी बात और सबसे महत्पूर बात यह है कि जब इस लॉग डाउन के अंदर जो फंडामेंटल प्रिकॉशन है सोशल डिस्टेंसिंग की उसको मिंटेन करने की बात हर नागरिक पर लागू होती है अभी आपने देखा मरकज में बात चल रही थी कि इन्होंने सोशल डिस्टेंसिंग में मिंटेन नहीं की इतने सारे लोग मौजूद थे तो फिर यह सोशल डिस्टेंसिंग एक बस के अंदर सो सो लोग आपने भर रखे हैं इसी वज़ा से दिल्ली के अंदर बसे नहीं चल रही है ताकि वाइरस एक दूसरे एक का दूसरे में ट्रांसफर ना हो किसी तरह से ये वाइरस ना फैले ये फॉर्णर लोग हैं ये यहाँ पर आए वे तो इनको कॉर्रणटाइन क्यूं ही किया गया या नहीं किया गया ये अपना आप में एक सवाल है आखरी इनको इजाज़त किसने दी कौन लोग है इस पर अपने आप में एक जाच होनी चाहिए इस पर अबधीकारियों को जवाब देना चाहिए कमिशनर पर इस पर सो मोटव लेना चाहिए ये बात करते है फॉरेंट मिनिस्ट्री की तो फॉरेंट मिनिस्ट्री देरादून से कहा आपरेट होती है तो ये तमाँ बड़े सवाल है कि आखिर लॉकडाउन के वक्त इतनी भारी संक्या में विदेशी नागरी का मूवमेंट कैसे हो सकता है और आखिरी लोग कहां से आये थे और कहां जा रहे थे बहुत बहुत शुक्रिया बिलाल तमाम जानकारी हम तक पहुचाने